दोस्तों, आज हम आपको grievance के महत्व के बारे में बताएंगे। Grievance की मीनिंग क्या होती है, grievance का महत्व क्या होता है। दोस्तों, grievance का मतलब होता है किसी प्रकार का असंतोष, चाहे वो व्यक्त किया जाए अथवा न व्यक्त किया जाए, चाहे वो लीगल हो या इलीगल हो, वैध या अवैध हो, वो कंपनी से कनेक्टेड हो या न हो, अनुचित हो या अन्यायपूर्ण हो, न्यायसंगत हो या न्यायसंगत न हो। अतः grievance को हम कई श्रेणियों में बांट सकते हैं। Grievance पहला जो वर्किंग कंडीशन के कारण उत्पन्न होता है, दूसरा grievance जो मैनेजमेंट पॉलिसी से उत्पन्न हो जाता है, और तीसरा grievance जो होता है वो मिसमैनेजमेंट के कारण, मतलब कंपनी में अव्यवस्था के कारण उत्पन्न होता है। दोस्तों, हम आपको grievance के कुछ उदाहरण बताते हैं, जैसे poor relationship with supervisor, non availability of proper tools, tight procedures, production schedules, bad condition of work place, over time, seniority, transfer और ओवर एम्बिशियस होना कभी-कभी एम्प्लॉय का, वो भी जो है grievance का एक कारण बन जाता है। एक अच्छा मैनेजर grievance को तभी पहचान लेता है जब वो जन्म लेने वाला होता है, और वो चूँकि उसे पहचान लेता है समय रहते, इसलिए वो उसको असंतोष में, grievance में परिवर्तित ही नहीं होने देता। दोस्तों, इसके अलावा अब grievance को पता कैसे लगाया जाए कि grievance की कब और कैसे उत्पन्न होता है? तो grievance को पता लगाने के कई रास्ते होते हैं, जैसे एग्जिट इंटरव्यू grievance को पता लगाने का एक बड़ा अच्छा रास्ता होता है, जहां एम्प्लॉई अपने उद्गार को, अपनी प्रॉब्लम को खुलकर मैनेजमेंट के सामने रखता है जब वो जाने लगता है। ग्राइप बॉक्सेस, जहां पे एम्प्लॉई अपनी शिकायत उस बॉक्स के अंदर जो कि पर्पजली कंप्लेंट डालने के लिए रखे जाते हैं, डाल देता है। दोस्तों, मानने की ज़रूरत है कि ग्राइप बॉक्सेस बिल्कुल ही सजेशन बॉक्स से डिफरेंट होते हैं। तीसरा है दोस्तों ओपन सर्वे। चौथा है employee forum such as work committee, works committee, जहाँ पे एम्प्लॉई अपने grievances को, डे टू डे प्रॉब्लम्स को वर्क्स कमेटी के समक्ष प्रस्तुत कर सकता है, मैनेजमेंट के रिप्रेजेंटेटिव से डिस्कस कर सकता है। दूसरा दोस्तों, सभी प्रकार के grievance को लिखकर उसके नेचर यानी प्रकृति को समझना और उसे सॉल्व करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शॉप फ्लोर पर जो होता आया है वो बाद में grievance के रूप में हमारे सामने आता है, और वही grievance यदि समय से सॉल्व न किया जाए तो फ्यूचर में डिस्प्यूट में कन्वर्ट हो जाता है, जिसकी जड़ें बहुत लंबी और मजबूत होती हैं और फिर उसे सॉल्व करना बहुत कठिन हो जाता है। दोस्तों, grievance सॉल्व करते समय जितने भी रेलेवेंट फैक्ट होते हैं grievance से रिलेटेड, उन्हें रिकॉर्ड कर लेना चाहिए।
और रिकॉर्ड करके एम्प्लॉई को कन्विंस करना चाहिए ताकि एम्प्लॉई का विश्वास जीता जा सके और उसे मैनेजमेंट के grievance सॉल्विंग प्रोसीजर में विश्वास हो और उसको उसकी विश्वसनीयता कायम की जा सके। तो जब भी किसी समस्या यानी grievance से रिलेटेड कोई समाधान ढूंढा जाए और उसे इम्प्लीमेंट किया जाए तो अवश्य ही उससे संबंधित कर्मचारियों को जिसने वो grievance आपको बताया है, शेयर किया है, उसको कम्युनिकेट ज़रूर से किया जाए। और पांचवा, और दोस्तों grievance से रिलेटेड एक्शन को जब भी इम्प्लीमेंट किया जाए तो इम्प्लीमेंट करने के बाद फॉलो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ताकि समय रहते उसमें आवश्यकता अनुसार जैसी भी आवश्यकता हो उसे आवश्यकता अनुसार परिवर्तित किया जा सके। दोस्तों यहाँ पे हम आपको कुछ एग्जाम्पल बताएंगे grievance का, ताकि उसको आप अच्छी तरीके से समझ सकें। तो बड़े कमाल की बात है कि कंपनी में एक डिपार्टमेंटल इंसेंटिव बोनस स्कीम चलती है। मैं और मेरा कलीग जो ब्रेकडाउन के समय बड़ी मेहनत के साथ ब्रेकडाउन को ठीक किया, चीज़ों को राइट डायरेक्शन में लाया, लेकिन उस महीने में हमको बोनस इंसेंटिव नहीं मिला क्योंकि मैं अपना टारगेट अचीव नहीं कर पाया। ये एक grievance है। ज़बरदस्त मेहनत करने के बावजूद भी हमें जो है डिससेटिस्फेक्शन है, क्योंकि और लोगों को जिन्होंने मेहनत नहीं की, बैठे रहे ब्रेकडाउन के कारण, उनको तो इंसेंटिव मिला, लेकिन मैंने इतनी मेहनत की और चीज़ों को ब्रेकडाउन को ठीक किया, सही डायरेक्शन में लाया, लेकिन मेरे को बोनस नहीं मिला। तो ये एक प्रकार का grievance है दोस्तों। दूसरा, हम आपको एक और grievance बताएंगे कि मैं और मेरा कलीग 10 साल पहले सेम डिपार्टमेंट में सेम सर्विस में ज्वाइन किया था और हम दोनों ही एक प्रकार से एक ही बराबर सैलरी पाते हैं, लेकिन उसको कंपनी ने कंपनी क्वार्टर दे दिया और मेरे को कंपनी क्वार्टर नहीं दिया। अगेन एक grievance. दोस्तों मैं एक्स ग्रेड में प्लेस्ड हूँ और मेरा जॉब जो है उसमें ज़्यादा स्किल की रिक्वायरमेंट है in comparison to other grade. My repeated representation to place me in the next grade have not yet been considered. मतलब मेरे से कम स्किल का आदमी प्रमोट हो जाता है, लेकिन मेरे लगातार रिप्रेजेंटेशन के बाद भी मेरे को नेक्स्ट कैडर नहीं दिया जाता। अगेन एक grievance. Grievance का हैंडल करने का एक प्रोसीजर है जिसको कि हम आपको आगे कभी बताएंगे, लेकिन अभी इस चैप्टर को मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। आशा है कि ये, ए, चैप्टर आपको पसंद आया होगा, और यदि आपको पसंद आया हो दोस्तों तो आप इससे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बजाना ना भूलें तथा कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट भी दें। धन्यवाद, नमस्कार।